स्कूल के दुनों में क्लास की टॉपर थी यह अभिनेत्री, इकोनॉमिक्स में मिल चूका है गोल्ड मेडल दोस्तों, फिल्मी जगत में बहुत से कलाकार है, जो पढ़ लिखकर कुछ और बनना चाहते थे लेकिन उनकी किस्मत ने उन्हें एक्टर बनाया वहीं कई ऐसे कलाकार नहीं है, जो एक्टिंग के साथ साथ पढ़ने लिखने में भी काफी तेज हुआ करते थे आज के इस पोस्ट में हम आपको बॉलिवोड की एक ऐसी अभिनेतरी के बारे में बताने वाले हैं, जो स्कूल के दुनों में क्लास की टॉपर हुआ करती थी इतना ही नहीं उन्हें इकोनोमिक्स ने गोल्ड मेडल भी मिल चुका है तो आए ये जानते हैं इस अभिनेतरी के बारे में दोस्तों, हम जिस अभिनेतरी के बारे में बात कर रहे हैं वह कोई और नहीं बलकि बॉलिवुड जगत की बेहत कूपसूरत अभिनेत्री अमीशा पटेल है जी हाँ आज के इस पोस्ट में हम आपको अमीशा पटेल के बारे में बताने वाले हैं सबसे पहले हम आपको बता दें अमीशा पटेल बॉलिवुड की फ्लॉप अभिनेत्रियों की लिस्ट में शामिल है। उन्होंने जब अपने करियर की शुरुआत की थी तब इनकी फिल्में हिट हुई। लेकिन उसके बाद इनकी अधिकतर फिल्में फ्लॉप होती गई। जिसके बाद इन्हें काम मिलना बंद हो गया। आपको बता दें कि अमीशा पटेल को बच्पन से ही पढ़ने लिखने का बहुत शौक था जिसके कारण वर स्कूल के दिनों में अपने क्लास की टॉपर हुआ करती थी। इतना ही नहीं उन्होंने एकोनोमिक्स में गोल्ड मेडल भी हासिल किया। आप में से अधिकतर लोगों को यह बात पता नहीं होगी कि अमीशा पटेल एक बायो जेनेटिक इ नजर नहीं आ रही है। बता दें कि हाल ही में अमीशा की फिल्म वे अजी सुपर हिट आई थी। लेकिन बह बॉक्स आफिस पर कुछ खास कमाल नहीं कर पाई। देखा जाये तो वेह फिल्म फ्लॉप ही रही। इस फिल्म में वेह सनी दियोल के साथ नजर आई थी। बता में भी वेह बेहत खुबसूरत दिखती है।